जोहर दोस्तों मेरा नाम है शितल बोराडे हमने पिछली वीडियो में देखा कि वारली पेंटिक कैसे निकालते हैं तो इस वीडियो में आपके लिए में कुछ नया लेकर आए हूं तो इस वीडियो को अंतक देखना ना बुलिएगा आज हम ऐसी चीज़ पेंटिक बनाने वाले हैं जो जंगल में बहुत ही यूनिक और बहुत ही खुबसुरत है उसका नाम है मश्रूम कुछ मश्रूम खाने जैसे होते हैं जिसको हम खा सकते हैं सबजी बना कर और कुछ मश्रूम ऐसे होते हैं जिस पर हम पेंटिक निकालके उसको शोपिज बना सकते हैं तो मैं आपको दिखाते हूं कि वह मश्रूम जिस पर हम पेंटिक निकालने वाले हैं देखिए दोस्तो और भी है बहुत ही खुबसुरत और इसे हम और भी तरह से कलर वगरा करके इसको और अट्रेक्टिव बना सकते हैं यह देखिए नेचरली ब्लैक और वाइट कलर आया है इसका शेप देखिए यह पीछे से जॉइन भी है मेरे पास कुछ सेंपल भी है मैं आपको दिखाती हू यह देखिए मैंने इसको कलर किया है इस टाइप में बहुत ही खुबसुरत लगते हैं और कुछ मश्रूम आकर के बड़े भी होते हैं यह देखिए इसका शेप कितना अच्छा है इसको मैंने पेंट करके और खुबसुरत बनाया है अगर आपको कलर कोई पसंद हो तो आप अपने हिसाब से भी इसको कलर कर सकते हैं यह देखिए बहुत ही खुबसुरत लगता है तो चलिए दोस्तों आज हम पेंटिंग निकालने वाले हैं इस मश्रूम पे और हम इसको अभी कलर करेंगे मैंने इस मश्रूम को डार्क ब्राउन या फिर आप इसे मरून कलर भी कह स करते हैं दार्क मरूल कलर से मेंने इसको पीट किया है इस पे हम वारली पेंटिंग निकालने वाले हैं वह वाइट कलर की होगी जिसे और भी आकर्शक लगीगी तो चलिए दोस्तों पीटिंग के लिए शुरूद करते है झाल झाल तो देखिए दोस्तों हमने कितनी खुबसूरत और अच्छी पेंटिंग निकाली है इस पर बहुत ही आकर्शक लग रही है मैंने और भी पहले भी एक पेंटिंग निकाल के रखे हुए मैं आपको दिखा देओं यह देखिएंगill तो मेरे चैनल को देखना ना बूलेगा शेर किजिए अपने दोस्तों में लाइक किजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मजब दूए जोहार